नमस्कार दोस्तों, myhelpshivam चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Scholarship 2023-24 के बारे में। बहुत ही बड़ी खुशखबरी यहाँ पर आ चुकी है। आवेदन की जो डेट है वो बढ़ाई जा चुकी है। जैसा कि बहुत सारे छात्रों की डिमांड थी कि वेबसाइट नहीं चल रही थी, वेबसाइट खुल नहीं रही थी काफ़ी दिन से, तो उसके आधार पर छात्र काफ़ी ज़्यादा, जो बहुत सारे छात्र हैं वो फॉर्म को नहीं भर पाए थे। तो फाइनली सभी ये हर बार ही होता है कि UP Scholarship की डेट हर बार दो तीन बार हर बार बढ़ाई जाती है। तो फाइनली UP Scholarship की जो डेट है उसे बढ़ा दिया गया है, नया सर्कुलर जारी कर दिया गया है, नया टाइम टेबल पूरा जारी कर दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि हम जानेंगे कि पैसा इनका कब तक भेजा जाएगा, समाज कल्याण ऑफिस की तरफ से पैसा कब तक जारी किया जाएगा, डेट बढ़ गई है, पैसा किस दिन आपको मिलेगा, सारी जानकारी इस वीडियो में है। जानेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं, ऑल पे Click करें। इससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और आप टाइम टू टाइम अपडेट रहेंगे। और साथ ही में टेलीग्राम से आप सभी को जुड़ना मत भूलिएगा। टेलीग्राम की आईडी है myhelpshivam, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम चलते हैं यहाँ पर नोटिस को ओपन करते हैं। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं ये अमर उजाला के आर्टिकल में छपा हुआ है, आज के ही डेट में है। यहाँ पर सबसे पहले आप डेट को देख सकते हैं, यहाँ पर 15 नवंबर 2023 बारह बजकर छः मिनट पर यहाँ पर पब्लिश किया गया है। तो इसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर हम बताने वाले हैं। फाइनली यहाँ पर ये देखकर मत, मत वीडियो को स्किप करना कि ये फर्रुखाबाद के लिए है, कोई भी ज़िले के लिए अपडेट आए वो लागू होती है सभी ज़िलों के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं सभी ज़िलों से मिलता जुलता ही होता है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं 1 मार्च को विद्यार्थियों के खाते में आएगी छात्रवृत्ति। अब यहाँ पर पूरा टाइम टेबल पहले तो मैंने आपको बता दिया है। फर्रुखाबाद पूर्व दसम छात्रवृत्ति योजना के तहत कक्षा 9 व 10 के छात्र छात्राओं के खातों में 1 मार्च को धनराशि भेज दी जाएगी। छात्र छात्राएं 10 दिसंबर 2023 तक छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अभी तक जो बात मैं कर रहा हूँ 9th 10th वाले छात्रों के लिए कि अभी उनकी जो डेट थी वो 10 नवंबर यहाँ पर बताई गई थी, लेकिन अब यहाँ पर डेट जो बढ़ा दी गई है, देख सकते हैं नई डेट यहाँ पर 10 दिसंबर तक कर दी गई है। तो जिन लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है 9th 10th वाले बच्चे, वो लोग अपना फॉर्म को भर सकते हैं। 10 दिसंबर यहाँ पर हो चुकी है डेट। और साथ ही में पैसा भी बताया गया है कब तक भेजा जाएगा, यहाँ पर मार्च में पैसा भेजा जाएगा। जिला विद्यालय निरीक्षकों को आदेश दिए हैं कि माध्यमिक विद्यालयों के हाई स्कूल व इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं का डाटा 17 नवंबर तक तैयार कर लिया जाएगा और उसके साथ ही 5 दिसंबर तक उनकी आधिकारिकता में आने वाले समस्त विद्यालयों की मान्यता स्वीकृत सीटों की संख्या व प्रोफाइल को ऑनलाइन डिजिटल हस्ताक्षर से सत्यापित कर लें। कक्षा 9 व 10 के छात्र छात्राएं 8 दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पर साफ साफ बताया गया है। उसके साथ ही यहाँ पर नीचे बताया गया है कि 11 दिसंबर तक विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी अपने कॉलेज में जमा करें। विद्यालय में आने वाले आवेदनों का सत्यापन 15 दिसंबर 2023 तक होगा। नवीनीकरण न करने वाले छात्रों के लिए यहाँ पर जो भी भौतिक सत्यापन 30 दिसंबर तक कर लिया जाए। यहाँ पर सभी को बताया गया है कि यहाँ पर 30 दिसंबर तक कर लिया जाए। तो ये अपडेट है, कब तक पैसा आएगा वो भी मैंने आपको बता दिया है, साथ ही में last date क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो फाइनली अभी जो डेट बढ़ी है 9th 10th वाले बच्चों की बढ़ी है, बाकी graduation B A B S C B com ग्यारह बारह उन सभी की जो डेट है पहले ही 31 दिसंबर यहाँ पर बताई गई है, जो कि मैंने पहले वीडियो बना के बताया है। तो वीडियो कैसा लगा comment बॉक्स में comment करके जरूर बताना है। फाइनली कोई भी अपडेट आएगी तो आपको myhelpshivam चैनल पर सबसे पहले वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।